यूट्यूब फैमिली कैसे हैं आप लोग तो यहार आज का जो रेकमेंडेशन है एक नॉवल जो कि एड़ैप्ट किया जा चुका है एक नेट्टिक सीरीज में भी पिलाल इस सीरीज का मैंने एक ही एपिसोर देखा है लेकिन मैंने नॉवल पूरी पड़े हुए है इस कॉल् आपको हर रोट साइट सेलर के पास मिली जाएगी मतलब उनके पास वो पुक तो होगी होगी तो सेलेक्शन डे के बारे में थोड़ा सा बता दूं आपको इन अनुट्शल सेलेक्शन डे कहा नहीं है बेसिकली दो भाई हो की जिनके फादर बहुत दिमांडिंग है और उनक दोनों बहुत पूर बैक्ग्राउंड से आते हैं उनके फादर जो है वो एक चटनी सेलर है और उनकी मदर उन्हें बच्पन में ही चोर के जा शुकी है तो यह साउथ इंडियन की कहानी है जो की कनाटका से बॉंबे मूव होई है इस बुक में बेसिकली यह बताया गया है क कि इतनी पॉलिटिक्स है तो आप इंटरनेशनल लेवल को भूल दी जाओ तो इतनी पॉलिटिक्स दिखाए गई है उसमें और यह बुक यह तूनों भाई पैट्समेन है मतलब एक ऐसा टाइम भी आता है जब इस बुक में सची दंदूलकर से इन दोनों को कम्पेर किया ग अब मतलब आप क्रिक्ट में तभी एक स्टार में बन पाऊगा अगर आप एक बॉलर हो आप स्टार तभी बन सकते हो अगर आप एक बैस्मेन हो तो इस स्टोरी में करप्शन, पॉलिटेक्स वो सारी चीज़े हैं और वो लोग उनकी कहानी है जो कि क्रिक्ट में तो जब नॉवल में बिजनसमें पर फोकुस शिफ्ट होता है तो यह बताया है कि वो कितना अमीर है और वो मरीन ड्राइव में रहता है और जब यह फोकुस शिफ्ट होता है इन दोनों बॉइस पर बताया जाता है कि वो वसाई के स्लम्स में रहते हैं और जब वो बड़ा पॉइंट आफ दिखाया गया है कि लोग कितने कमफर्ट में रहते हैं, कितने कमफर्ट की लाइव गीते हैं और वो गरीब लोगों के बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचते हैं और वाइटाइगर में भी एक्याटली एध यही चीज ठाइग गई है, वाइटाइगर के बारे में थोड़u सा बता बादखा जाता है वाइटाइगरं बैसिगली एक अमीर आदमी के ड्राइवर की गहानी है, छो कि अमीर अमीर लोगों के इंनर वॉल्ड को देखते हैं तो इनकी जर्नी दोनों भाईयों की ताफी अच्छे स्टोरी दिखाए गई है और बीच बीच में यह स्टोरी काफी फ़नी भी हो जाती है क्योंकि यह दोनों ही टीनेज बॉइज है अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो दू सब्सक्राइब मैं चैनल और कमें प्रेकमेंडेशन वह जाए और इसके साथ ही साथ अगर आप लोग को पस कोई भी सूजेशन ओ तो लेट मी नो एफिनेटलिफ इपलीच नेट नेट शीए और भी धैटलिए on my videos and my channel thank you for watching the videos cheers